आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया किसी इलेक्ट्रॉन का तृतीय कक्षा में कोणीय संवेग कितना होगा। तो देखो, इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग की बात कर रहे हैं तो बोर के परमाणु मॉडल के अनुसार देखो, बोर का नाम क्या है, नील बोर। तो बोर ने क्या कहा था कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षा में चक्कर लगाते हैं जिनका कोणीय संवेग होता है। जिन कक्षाओं का कोणीय संवेग क्या होता है, एल बराबर, यहाँ पर कोणीय संवेग को एल से प्रदर्शित करूंगा मैं, और ये होता है एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है। तो एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज, इसका मतलब कि यहाँ पर एन से गुणा कर रहा हूँ, और एन का मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक दो तीन, इस प्रकार पूर्ण गुणज। देखो एक पॉइंट दो, एक पॉइंट तीन, एक पॉइंट चार इस प्रकार नहीं होगा, तीन पॉइंट पाँच ऐसे नहीं होगा, मतलब कि दशमलव नहीं आएगा आगे। पूर्ण गुणज मतलब कि एक दो तीन संख्या के मान पूर्ण गुणज होना चाहिए। जहां पर एच हमारा होता है प्लांक नियतांक, प्लांक नियतांक, तो ये हो गया हमारा एच प्लांक नियतांक। अब देखो यहाँ पर बोर ने तो ये कह दिया, जैसे कि अब इसको देखते हैं हम, नाभिक है हमारा, मान लो कोई परमाणु है उसका नाभिक है, उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, तो ये इस प्रकार इलेक्ट्रॉन हमारा चक्कर लगा रहा है। देखो कक्षाएं होती है इनकी, अनंत कक्षाएं होती है, कोई सी भी कक्षा हो सकती है, यहाँ पर भी हो सकती है, यहाँ पर भी हो सकती है। मान लिया कि ये हमारी एक पॉइंट दो कक्षा है, ये है दो कक्षा, ये है तीसरी कक्षा। इसी प्रकार अनंत कक्षाओं में जाता हूँ मैं कि कितनी भी कक्षाएं हो सकती है, जैसे कि मैंने मान लिया चार पॉइंट पाँच कक्षा, तो हमारा इलेक्ट्रॉन किस किस चक्कर लगाएगा, दूसरी में लगाएगा, तीसरी में लगाएगा, चार पॉइंट पाँच में नहीं लगाएगा, एक पॉइंट दो में भी नहीं लगाएगा। तो ये बोर का परमाणु मॉडल कि इसका, क्योंकि यहाँ पर देखो एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर प्लांक नियतांक की बात कर रहे थे, यहाँ पर प्लांक नियतांक कितना होता है, छह पॉइंट छह सात गुना दस की घात माइनस का चौंतीस, और ये होता है जूल इंटू सेकंड में होता है मात्रक हमारा, जूल इंटू सेकंड। अब देखो आगे हल करते हैं कि हमारा कोणीय संवेग जो कि हमें ज्ञात करना था वो भी तीसरी कक्षा में, तीसरी कक्षा मतलब कि एन बराबर तीसरी रखूंगा मैं यहाँ पर। तो ये बोर का परमाणु मॉडल के अनुसार एल बराबर कोणीय संवेग बराबर जो कि हमें ज्ञात करना है तीसरी कक्षा में, तो तीन एच अपॉन टू पाई। अब देखो इन सबका मान पता है हमें, तो तीन हो गया, एच का मान हमें पता है प्लांक नियतांक छह पॉइंट छह सात गुना दस की घात माइनस का चौंतीस, और हमारा टू इंटू पाई, तो टू इंटू तीन पॉइंट एक चार। अब देखो आगे हल करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, इन दोनों को गुना किया और इसमें भाग दिया कितना, छह पॉइंट अट्ठाईस का। देखो इसको दो गुना तीन पॉइंट एक चार किया तो छह पॉइंट अट्ठाईस आया, और यहाँ पर तीन है हमारे पास, तीन गुना छह पॉइंट छह सात किया तो ये कितना आया, बीस। तो बीस आ गया, तो ये एक तरह से यहाँ पर दस से कट गया, दस में पाई का भाग दिया तो कितना बार गया, तो ये लगभग तीन पॉइंट एक चार बार ही गया या एक छह बार गया।
क्योंकि देखो यहाँ पर तीन को मैंने इससे गुना किया तो ये तो बीस के बराबर आ गया, बटा दो किया तो दस आ गया, दस में तीन पॉइंट एक चार का भाग दिया तीन पॉइंट एक छः आ गया, गुना दस की घात माइनस का चौंतीस को तो हमने कुछ नहीं किया, तो ये तो तीन पॉइंट दस की घात माइनस का चौंतीस ऐसे कैसे लिख दिया। और ये हमारा आ गया एल कोणीय संवेग, जो कि हो गया हमारा कितना, मात्रक यहाँ पर जूल इंटू सेकंड ही लिखूंगा मैं, जूल इंटू सेकंड। तो देखो हमसे पूछा गया था तृतीय कक्षा में क्या होगा कोणीय संवेग, तो हमने यहाँ पर ज्ञात कर लिया तीन पॉइंट एक छह गुना दस की घात माइनस का चौंतीस, और ये जूल सेकंड में हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।